हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, रोज़ डेली घर में एक जैसा काम कर करके हम बहुत ज़्यादा बोर हो जाते हैं। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ काफ़ी सारी ऐसी इंटरेस्टिंग सी टिप्स जो आपके डेली काम को आसान भी कर देंगी और साथ ही साथ एक बहुत ज़रूरी जानकारी कि हमें जूतों के अंदर कबाड़ भर के क्यों रखना चाहिए और इससे क्या फ़ायदा होगा, ये भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो चलिए बिना देरी किए वीडियो देखना शुरू करते हैं। हमेशा की तरह वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर करिएगा और दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। तो दोस्तों, पहली टिप हमारे किचन से ही आती है। आप सभी ने देखा होगा, जब कभी भी हम दूध को गर्म करते हैं तो हम सब लोग आपको कई बार कुछ टिप्स के बारे में बताते हैं कि इसके किनारों पर घी लगा लेना चाहिए, तेल लगा लेना चाहिए, जिससे दूध उबाल नहीं आता है। ये आपने ज़रूर सुना होगा, लेकिन आज मैं आपको ये कहूँगी कि आपको इनमें से कोई भी चीज़ यूज़ नहीं करनी है और फिर भी आपका दूध उबाल नहीं आएगा। और सबसे बड़ी गलती जो हम दूध उबालते वक्त करते हैं वो 99% लोग करते ही हैं और उसे आपको बिल्कुल नहीं करना है। उसके लिए भी मैं आपको एक ज़रूरी टिप बताने वाली हूँ। तो दोस्तों ध्यान दीजिएगा, जब कभी भी हम दूध उबालते हैं तो आप में से कितने लोग ऐसे हैं जो दूध उबलते वक्त उसको फूंक मारकर नीचे बिठा देते हैं? शायद बहुत सारे लोग होंगे, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से हमारे मुंह के जितने भी बैक्टीरिया कीटाणु हैं वो दूध में चले जाते हैं। और कई बार जब हम दूध को फूंक मारते हैं तो मुंह के अंदर के जो कुछ थूक के कण होते हैं वो भी दूध में गिर जाते हैं, जो कि बिल्कुल नहीं करना चाहिए। आप एक चीज़ को नोटिस करिएगा, जब कभी भी आप दूध उबालेंगे ना तो थोड़ा सा पानी कटोरी में लेके दूध उबल जब उबलेगा तो आप उस पर थोड़े से पानी के छींटे मार दीजिए। ऐसा करने से आपको फूंक मारने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और दूध खुद ब खुद नीचे बैठ जाएगा, क्योंकि दूध को उबालने के बाद उसको पकाना भी ज़रूरी है। तो थोड़ी देर के लिए हम उसे पकाते भी हैं, उसके लिए हम बार बार उसमें फूंक मारते हैं ताकि दूध नीचे बैठ जाए, लेकिन ऐसा बिल्कुल मत करिएगा। पानी के आपको छींटे मार देंगे ना तो दूध में आपको फूंक नहीं मारनी पड़ेगी, दूध खुद ब खुद नीचे बैठ जाएगा और जितनी देर तक भी आपको पकाना हो दूध को आप उतनी देर पका सकते हैं। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, यहाँ पर मैंने दूध को उबालने के बाद पानी के छींटे मार दिए थे। उसके बाद दूध की गैस को बंद कर दीजिए। चलिए बढ़ते हैं अगली यूज़फुल टिप की तरफ। दोस्तों, गैस चूल्हा हम सबके घर में होता है, रोज़ डेली इसमें घर में खाना बनता है, तो इसकी इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा है हमारी लाइफ में। लेकिन सबसे ज़्यादा लापरवाही हम इस गैस चूल्हे के साथ ही करते हैं, वो मैं आपको इसमें बताने वाली हूँ, आप इसको बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। दोस्तों, कई बार जब अपने घर से हम बाहर जाते हैं कुछ ज़्यादा दिनों के लिए, पंद्रह दिन, बीस दिन, एक महीने के लिए, तो हम क्या करते हैं, गैस चूल्हे को हम ऐसे ही छोड़ देते हैं, जो कि हमारी सबसे बड़ी गलती होती है, क्योंकि पंद्रह बीस दिन और एक महीने के अंदर इसके ऊपर ना जाने कितने सारा डस्ट गिरता है, जिसकी वजह से गैस बर्नर ब्लॉक हो सकते हैं। और जब ये घर बंद रहता है तो कितने सारे कीटे कीड़े मकोड़े, छिपकली, कॉकरोच, चूहे इसके ऊपर घूमते होंगे। तो उसके लिए आप इसको हमेशा जब कभी भी घर से बाहर जाएं तो किसी भी कपड़े से, कागज़ से ज़्यादा अच्छा होगा कि आप किसी कपड़े से ही इसको कवर करके जाएं, ताकि किसी भी तरह की कोई भी गंदगी, धूल मिट्टी, कीड़े मकोड़े इसके ऊपर ना चढ़े। तो आपका गैस चूल्हा बिल्कुल सेफ रहेगा और बिल्कुल साफ रहेगा। तो चलिए बढ़ते हैं अगली यूज़फुल टिप की तरफ। दोस्तों, आज की जो हमारी ये टिप है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हम जब कभी भी जूते या सैंडल्स को बाज़ार से लेकर आते हैं तो आपने एक चीज़ देखी होगी कि इनकी शेप बहुत अच्छी होती है और जब कभी भी हम इन्हें घर में स्टोर करते हैं तो इनकी शेप ख़राब हो जाती है। आपने देखा होगा शूज़ के साथ भी ऐसा होता है, सैंडल के साथ भी कहीं ऐसे रख देते हैं, डब्बे में रखते नहीं हैं और किसी पॉलीथीन में रख देते हैं, किसी ड्रॉर में रख देते हैं, जिसकी वजह से इनकी शेप ख़राब हो जाती है। ऐसा होता क्यों है? आपने नोटिस किया है जब कभी भी आप सैंडल या शूज़ को मार्केट से लेकर आते हैं तो इनके अंदर कागज़ भरे होते हैं, न्यूज़पेपर हो सकते हैं। तो हम क्या करते हैं, उनको निकाल देते हैं और उसके बाद उन्हें फेंक देते हैं। लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। अगर आपके पास एक से ज़्यादा जोड़ी जूते या सैंडल्स हैं और हम सबका तो यूज़ नहीं कर पाते, कुछ हम जूते सैंडल्स को किसी स्पेशल ओकेजन के लिए संभाल कर रख देते हैं और जब उन्हें निकालते हैं तो उनकी शेप पूरी तरीके से ख़राब हो चुकी होती है। तो उसके लिए आप एक काम करिएगा, जब कभी भी आपको जूते चप्पल स्टोर करके रखने हो किसी स्पेशल ओकेजन पे पहनने के लिए, जिन्हें आप कभी कभार ही पहनते हैं, तो आप उनके अंदर बेकार पड़े जो हमारे पास रद्दी कागज़ होते हैं या न्यूज़पेपर होते हैं उनको डाल दीजिए, जिससे कि आप इन्हें एक साल बाद भी अगर निकालेंगे तो उनकी शेप बिल्कुल ख़राब नहीं होगी। जैसे कि आप इस शूज़ के ऊपर देख सकते हैं किस तरीके से इसकी शेप जो है ख़राब हो रही है, इस पर निशान पड़ चुके हैं, मतलब कि इसका जो शूज़ है ये नीचे बैठ गया है। तो ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि मैंने इसको भी ऐसे ही रखा हुआ था। तो आप ये गलती अगर करते हैं तो आज के बाद आप भी ये गलती ना करिएगा और इस ट्रिक का यूज़ करेंगे तो इनकी शेप बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी, चाहे आप इन्हें कितने महीनों बाद भी अपने अलमारी या ड्रॉर से निकालेंगे। अगर आपके पास जूते या सैंडल स्टोर करने के लिए कोई बॉक्स नहीं है तो भी उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, आप बस ये कागज़ इसमें डाल कर रख दीजिए और किसी भी पॉलीथीन के अंदर अपने शूज़, अपने सैंडल को रख दीजिए, इनकी शेप कभी भी ख़राब नहीं होगी। अगर आप ये ट्रिक पहले से यूज़ कर रहे थे तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप इस ट्रिक को पहले से ही फॉलो कर रहे थे। चलिए बढ़ते हैं अगली यूज़फुल टिप की तरफ। दोस्तों, कुकिंग ऑयल का यूज़ हमारे घर में किचन में रोज़ होता है और आपने देखा होगा जब कभी भी हम अपने बर्तन में तेल डालते हैं तो थोड़ा बहुत तेल इसकी साइडों से निकल कर नीचे तले में आ जाता है और जहाँ पर भी हम इस बॉटल को रखते हैं उस स्लैब पर भी, उस पेपर पर भी ऑयल आ जाता है और बहुत जल्दी वो जगह पूरी गंदी हो जाती है। इसके लिए मैं आपको एक छोटी सी ट्रिक बताती हूँ, उसका यूज़ करेंगे तो ये बिल्कुल भी आपका किचन स्लैब ख़राब नहीं होगा और ना ही कोई कागज़ आपका जो किचन स्लैब पे आपने बिछाया है वो ख़राब होगा। आप क्या करिएगा, आपके पास कोई भी बेकार पड़ा कोई डब्बा हो तो उसके जो ढक्कन होते हैं ना उनका यूज़ कर लीजिए, या कोई आपके पास छोटी प्लेट हो उसका यूज़ कर लीजिए। आप इस बॉटल को इसके ऊपर रख दीजिए, उसके बाद जो भी थोड़ा बहुत भी तेल अगर गिरेगा तो वो इस ढक्कन में ही गिरेगा, जिससे आप बहुत आसानी से कभी भी जब भी आपके पास टाइम हो आप बहुत आसानी से साफ़ कर सकते हैं।
जैसे कई बार हमारे पास बेकार पड़े डब्बे होते हैं ना, तो उनका यूज़ भी कर सकते हैं। आई होप कि आपको ट्रिक यूज़फुल लगी है। अगली ट्रिक आती है हमारी दूध को लेकर। दोस्तों, दूध का यूज़ वैसे हम सबके घरों में होता है, लेकिन ज़्यादातर यूज़ हम इसका किसमें करते हैं? या तो चाय बनाने में, कॉफ़ी बनाने में, या फिर दूध को पीने में। ज़्यादातर हम इसी तरीके से यूज़ करते हैं। लेकिन इसके अलावा भी इसका कई तरीक़ों से इस्तेमाल किया जा सकता है, जो कि हम सबको जान, सब लोग जानते हैं, लेकिन इसको फॉलो ना बहुत कम लोग करते हैं। जैसे कि हम अब इसका यूज़ जो करेंगे अपनी स्किन के टैनिंग को हटाने के लिए करेंगे। अब आप लोग कहेंगे कि ये तो हमें पहले से ही पता था, पहले से हमें पता ज़रूर होता है, लेकिन हम इसका यूज़ नहीं करते। कमेंट करके बताइएगा कि आप में से कितने लोग इसका यूज़ करते हैं अपनी स्किन की टैनिंग को, स्किन की डर्ट को हटाने के लिए। हम ना वैसे बहुत सारे महंगे महंगे पार्लर्स में जाके बहुत महंगे महंगे प्रोडक्ट्स में पैसा खर्च करते हैं, लेकिन जो हमारे घर की रेमेडीज़ होती हैं ना, इनका यूज़ नहीं करते, इनको यूज़ नहीं करते। लेकिन आपको एक बात बता दूं कि जो बड़े बड़े सेलिब्रिटीज़ भी होते हैं ना, वो भी घर की रेमेडी का यूज़ ज़रूर करते हैं। और जो हम महंगे पार्लर्स में जाके इतना पैसा वेस्ट करते हैं, इतने महंगे महंगे प्रोडक्ट्स यूज़ करते हैं ना, उनका ग्लो उतना अच्छा नहीं आएगा जितना इन नेचुरल रेमेडीज़ का आएगा। आपके घर में अगर कच्चा दूध आता है ना जब कभी भी, तो आप थोड़ा सा दूध ना साइड में निकाल लीजिए। डेली भी कर सकते हो, और अगर डेली दूध नहीं भी आता है ना, अगर दो दिन छोड़कर दूध घर में आता है, तो आप हफ्ते में ना दो बार कर लो। लेकिन आप इस ट्रिक को यूज़ करोगे ना, तो आपके हाथों की और साथ साथ मेन इंपॉर्टेंट आपके फेस की जितनी भी टैनिंग होगी, जितने भी ब्लैक स्पॉट्स होंगे, कील मुहासे होंगे ना, वो बिल्कुल आपके साफ़ हो जाएंगे और आपकी डेड स्किन बिल्कुल हट जाएगी और आपके फेस पर एक नेचुरल ग्लो आएगा, जो कि महंगे महंगे प्रोडक्ट से भी नहीं आता है कई बार। तो आप ना इससे फ़ायदा ये होगा कि एक तो आपके पैसे वेस्ट नहीं होंगे पार्लर में जाके, दूसरा आप घर पर ही इस चीज़ को कर सकते हो फॉलो। और जैसे कि मैंने पाँच से दस मिनट तक इसको अपने हाथों पर रगड़ा है, आप भी इस ट्रिक को फॉलो करोगे ना तो आपको इंस्टेंटली इसका रिजल्ट भी मिलेगा। तो जैसे कि मैंने पाँच से दस मिनट के करीबन इसको रगड़ा है, उसके बाद आप किसी भी गीले कपड़े का यूज़ करिएगा, ध्यान रखिएगा सूखे कपड़े का यूज़ नहीं करना, आपको किसी भी हल्का गीला कपड़ा होना चाहिए, उससे आप अपने हाथ को या स्किन को, फेस की उसको अच्छे से साफ़ कर लीजिए। उसके बाद आप इसका डिफरेंस खुद देख सकते हैं, इसमें थोड़ा बहुत आपको फ़र्क नज़र साफ-साफ आ रहा होगा। तो अगर आप इस चीज़ का यूज़ घर में पहले से करते हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप इस इसका यूज़ पहले से ही करते हैं, और अगर नहीं करते हैं लेकिन आपको पता थी तो इसका यूज़ करना शुरू कर दीजिए। तो I hope कि आपको ये ट्रिक भी पसंद आई होगी। तो दोस्तों, ये काफ़ी सारी ऐसी घरेलू टिप्स थी जिनके बारे में अक्सर हमें पता तो होता है लेकिन कई बार हम इसे यूज़ नहीं करते। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करिएगा, दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप इस वीडियो को दुनिया के कौन से कोने से देख रहे हैं। कल मिलेंगे फिर से एक नई वीडियो के साथ कुछ नई टिप्स के साथ। तब तक के लिए आप सभी अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye.